नमस्कार, Chanakya IAS Academy में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम हिंदुस्तान टाइम्स में पब्लिश एक आर्टिकल जिसका शीर्षक है SCO includes rivals but New Delhi can benefit from it पर विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे। चलिए प्रारंभ करते हैं इस चर्चा को। सबसे पहले हम यह देखते हैं कि एससीओ आखिर है क्या। तो एससीओ या शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन या शंघाई सहयोग संगठन या एक अंतर सरकारी संगठन है जिसके गठन की घोषणा 15 जून 2001 ईस्वी को शंघाई चीन में की गई थी। एससीओ में आठ सदस्य हैं। ये आठ सदस्य हैं कजाकिस्तान, चीन, किर्गिस्तान, रूस, ताजिकिस्तान, उज्बेकिस्तान, भारत और पाकिस्तान। भारत 2017 ईस्वी में एससीओ का सदस्य बना और ठीक इसी वर्ष पाकिस्तान भी एससीओ का सदस्य बना है। एससीओ जो कि एक बहुपक्षीय समूह है, वर्ष में दो बार इसके शिखर सम्मेलन का आयोजन किया जाता है। अगर हम बात करें इस वर्ष की तो इस वर्ष 10 नवंबर को मास्को में इसके शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया है, जबकि दूसरे शिखर सम्मेलन का आयोजन 30 नवंबर को भारत में किया जाएगा। 2017 ईस्वी में भारत शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का सदस्य बना, तब से लेकर यह पहला मौका है जब भारत शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के शिखर सम्मेलन की मेजबानी कर रहा है। और यह मेजबानी जो भारत के द्वारा की जा रही है यह भारत के लिए काफी महत्वपूर्ण है। वह इसलिए क्योंकि इसमें शामिल विभिन्न देशों के साथ भारत के संबंध के अलग-अलग मायने हैं। अगर रूस की बात की जाए तो रूस भारत का रणनीतिक साझेदार और मित्र है। वहीं चीन और पाकिस्तान की अगर बात की जाए तो ये दो प्रतिकूल पड़ोसी हैं। वहीं अगर मध्य एशियाई गणराज्य देशों की बात करें जिसमें कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान और उज्बेकिस्तान शामिल हैं, तो फिर ऐतिहासिक रूप से भू राजनीतिक, सांस्कृतिक, सभ्यता और आर्थिक अनिवार्यताओं, ये ऐसे आधार हैं जिन आधारों पर भारत मध्य एशिया से जुड़ता है। और इन प्रत्येक के लिए नई दिल्ली की स्पष्ट तीन नीतियां हैं। वो देखिए क्या है कि रूस के साथ भारत को अपने संबंधों को और गहरा करना है, जबकि चीन और पाकिस्तान के संदर्भ में भारत को यह नीति अपनानी है कि ना केवल इसके प्रभाव की निगरानी करनी है, बल्कि अगर आवश्यकता पड़े तो इनके विरुद्ध जवाबी कार्रवाई भी करे। और सीएआर या सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स या मध्य एशियाई गणराज्य के साथ सहयोग का विस्तार करना है। 10 नवंबर को मास्को में एससीओ की जो इस वर्ष की प्रथम शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया, तो उसमें मास्को घोषणा को जारी किया गया।
जिसमें शामिल प्रमुख विषय हैं राजनीतिक और सुरक्षा मुद्दे, व्यापार और आर्थिक सहयोग, सांस्कृतिक आदान प्रदान और अंतर्राष्ट्रीय संपर्क। तो फिर 30 नवंबर की बैठक में क्या कार्य करना है? तो इसमें बजटीय मामलों पर निर्णय लेना है और आर्थिक सहयोग का विवरण तैयार करना है। मतलब ये दो कार्य हैं। अगर एससीओ में विशेष रूप से अगर हम सीएआर मतलब सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स के साथ भारत की बात करें तो भारत की कनेक्टिविटी या जुड़ाव अभी उतनी मजबूती के साथ नहीं हुआ है, जिसका कारण है चीन का बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव और चीन के द्वारा इन देशों की आर्थिक मदद करना। और एससीओ में भारत की आर्थिक कूटनीति रूस, चीन और पाकिस्तान पर कम और सीएआर पर अधिक केंद्रित रहती है। भारत यह चाहता है कि और रचनात्मक उपायों के द्वारा जो भारतीय कंपनियां हैं उन कंपनियों के पदचिन्ह का विस्तार सीएआर देशों में हो। और ऐसा नहीं है कि इसमें सफलता नहीं मिली है, सफलता मिली है। भारत का व्यापार जो 2017-18 में 1.4 बिलियन डॉलर था, वह बढ़कर 2019-20 में 2.7 बिलियन डॉलर हुआ। परंतु यहां पर यह बात हमने की है सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स की। अब यहां पर आवश्यकता इस बात की है कि भारत अपने संबंध सभी एससीओ के साथ ऐसे रखे, मतलब शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन में शामिल सभी देशों के साथ इस प्रकार रखे कि एससीओ भारत के लिए संपूर्ण रूप में लाभदायक हो। परंतु इसके लिए भारत को कुछ उपायों को अपनाए जाने की आवश्यकता है। जैसे देखें ये उपाय क्या हो सकते हैं। तो सबसे पहले यहां पर यह हो कि देश में जो भी स्टार्टअप से संबंधित कंपनियां हैं उन स्टार्टअप कंपनियों के लिए एक ऐसी व्यवस्था बनाई जाए ताकि इन स्टार्टअप कंपनियों की पहुंच का विस्तार एससीओ में शामिल सदस्य देशों में हो। नीति आयोग की अगर हम माने तो भारत अब वैश्विक स्तर पर तीसरा सबसे बड़ा तकनीकी स्टार्टअप बन चुका है, जिसमें आधिकारिक रूप से मान्यता प्राप्त स्टार्टअप की संख्या है अड़तीस हजार सात सौ छप्पन। हालांकि भारत ने एससीओ में नवाचार और स्टार्टअप पर एक विशेष कार्य समूह की स्थापना का प्रस्ताव दिया है। देखते हैं दूसरा उपाय। दूसरा उपाय संबंधित है पारंपरिक चिकित्सा से। यह माना जाता है कि एससीओ में शामिल जो सदस्य देश हैं उनकी पारंपरिक चिकित्सा में काफी रुचि है और पारंपरिक चिकित्सा क्षेत्र में भारत अग्रणी राष्ट्र के रूप में मौजूद है। तो भारत के लिए यह जरूरी है कि पारंपरिक चिकित्सा के इच्छुक जो राष्ट्र हैं उन राष्ट्रों के साथ भारत अपनी गतिविधि को पारंपरिक चिकित्सा के क्षेत्र में बढ़ाए और इस विषय पर भी एक कार्यदल के निर्माण का प्रस्ताव दिया जा चुका है। अब बात करते हैं तीसरे उपाय की। तीसरे उपाय के रूप में कुछ क्षेत्रों में सहयोग को प्रोत्साहन देने की आवश्यकता है। ये क्षेत्र कौन-कौन से हैं? कृषि, ऊर्जा, शिक्षा, फार्मास्यूटिकल्स और सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्योग। बात करते हैं चौथे उपाय की। जो चौथा उपाय है वह बौद्ध धर्म से संबंधित है। एससीओ में शामिल जो सदस्य देश हैं वह कहीं ना कहीं प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से बौद्ध धर्म से संबंधित है। तो यह बात कही जा रही है कि बौद्ध संपर्क को प्रमुखता दिया जाए और यह जो प्रमुखता दी जाएगी उसमें मुख्य रूप से पर्यटन को शामिल किया जाना चाहिए। मतलब ये कि भारत और एससीओ में शामिल सदस्य देशों के बीच में पर्यटन में बौद्ध संपर्क को प्रमुखता देना चाहिए। हालांकि भारत के द्वारा संयुक्त डिजिटली प्रदर्शन का आयोजन किया जा रहा है जो साझा बौद्ध विरासत से संबंधित है और यह जो प्रदर्शनी है यह प्रदर्शनी 2020 के नवंबर महीने से अगले वर्ष के फरवरी माह तक चलेगी। अब बात करते हैं पांचवें उपाय की। पांचवें उपाय के अंतर्गत यहां पर यह है कि एससीओ में शामिल देशों के मध्य व्यापार और निवेश प्रोत्साहन कार्यक्रम पर बातचीत होनी चाहिए और इसके लिए एससीओ बिजनेस काउंसिल के सेक्टोरल वर्किंग ग्रुप्स को एक माध्यम के रूप में प्रयोग किया जा सकता है। फिक्की का एक कदम काफी स्वागत योग्य है कि फिक्की ने 23 नवंबर को एससीओ बिजनेस कॉन्क्लेव का आयोजन किया है। अब पांचवां और अंतिम सुझाव, हमें यह पता है कि एससीओ सचिवालय में रूसी और चीनी भाषाओं में ही कार्य किया जाता है, परंतु 2017 ईस्वी में जब भारत और पाकिस्तान इसका सदस्य बना है तो तब से यह आवश्यकता आन पड़ी है कि इसमें अंग्रेजी भाषा को भी संपर्क भाषा के रूप में स्वीकार किया जाना चाहिए, क्योंकि इसको स्वीकार किए जाने के बाद एससीओ के सदस्य देशों के बीच संवाद बेहतर तरीके से संपादित होगा। इन सभी उपायों को अपनाए जाने के पश्चात भारत एससीओ के प्रति अपने आर्थिक एवं राजनीतिक लक्ष्य को प्राप्त करने में व्यावहारिक दृष्टिकोण अपनाए। साथ ही मध्य एशियाई गणराज्य में शामिल देशों के साथ संबंधों का जो विकास हुआ है उसे बनाए रखें ताकि अतीत का वर्तमान एवं भविष्य के साथ जुड़ाव हो सके। इस प्रकार हमने आगामी 30 नवंबर को भारत में होने वाले एससीओ की प्रथम बैठक के आलोक में भविष्य में एससीओ को लेकर भारत की क्या रणनीति होनी चाहिए उस पर चर्चा की। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.